नमस्कार, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम विकास में चीनी प्रधानमंत्री ली कियांग ने मंगलवार को देश की नेशनल पीपुल्स कांग्रेस की वार्षिक बैठक के उद्घाटन पर एक भाषण में घोषणा की, जिसमें सुरक्षा और अर्थव्यवस्था दोनों को प्राथमिकता दी गई थी। सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में मदद के लिए उपभोक्ता खर्च बढ़ाने की आवश्यकता पर जोर देती रही है। चीन ने लगभग पाँच प्रतिशत का महत्वाकांक्षी विकास लक्ष्य निर्धारित किया है और नेशनल पीपुल्स कांग्रेस ने सैन्य खर्च में बढ़ोतरी की घोषणा की है। सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी अर्थव्यवस्था को चलाने में मदद करने के लिए उपभोक्ता खर्च बढ़ाने की आवश्यकता पर जोर दे रही है। पिछले साल के मध्य में महामारी पर नियंत्रण समाप्त होने के बाद वह सुधार की उम्मीद कर रही थी। चीनी प्रधानमंत्री ली कियांग ने मंगलवार को देश की नेशनल पीपुल्स कांग्रेस की वार्षिक बैठक के उद्घाटन पर एक भाषण में ये घोषणा की, जिसमें सुरक्षा और अर्थव्यवस्था दोनों को प्राथमिकता दी गई। उन्होंने कहा कि चीन का लक्ष्य इस साल लगभग पाँच प्रतिशत की वृद्धि हासिल करना है, जो 2023 में तीन प्रतिशत से अधिक है। ली ने सैन्य खर्च में सात दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि कर एक दशमलव पाँच छह ट्रिलियन युआन 224 बिलियन डॉलर करने की भी घोषणा की। ये कदम तब उठाया गया है जब चीन धीमी वृद्धि, बढ़ती मुद्रास्फीति और संपत्ति बाजार संकट सहित कई आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रहा है। देश को संयुक्त राज्य अमेरिका और उसके सहयोगियों के साथ बढ़ते भूराजनीतिक तनाव का भी सामना करना पड़ रहा है।